गुलाबी नगरी जैपूर में मौझूद है मेरे नाम मानवे आप देख रहे हैं टीवी नाय निटवर्क और हमारे साथ हैं फिंडे एक्स्टर नई नवील एंट्री माइक्वेस्वी सेग्मेंट में अब देखे क्या है कि यह दो तरह के ट्रांस्मिशन आप्शन में आ रही विक्रम गौर पाजी के बास है, MT पाजी क्या हाल जादी बद बढ़िया पाजी और आप हमारे साथ आएं तो कुछ वजा रही होगी बिलकुल हम एक माइलेज चैलेंज करेंगे देखेंगे कि MT ज्यादा माइलेज देती है या AMT ज्यादा माइलेज देती है और दोनों की क अच्छा ना वही अडवांटेज है और उसके लावा क्या अडवांटेज है कि बहुत यह बहुत एपरीन ड्राइवर हूँ, एक्पीडियन्स बहुत है मेरे पास और और क्या बस बात ही घतम होगी मैं आपको बताता हूँ मेरे बास AMT और मैं चीटिंग नहीं करता हूँ मैं बिल्कुल कीटिंग नहीं है दुश्मनी स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बात पूछ नहीं करता हूँ बताईए आपका स्ट्राटीजी क्या है इस खेल के लिए देखे मैं अपनी स्ट्राटीजी राइवल्स के सामने कभी नहीं पताता हूँ मैं को कच्छक मैं आपको बिल्कुल हूँ मैं क्या करने बाता हूँ एक तो यह लोग इंग्लिश के अनरे मौावरे कर देते हैं मेरी समय नहीं आता मैं जीटेंगे और मुझे अपनी ड्राइविंग केपिबिलिटी से पूरा यखीन है कि रेस मैं जीतूंगा विकरम पाजी सीनेर जर्नलिस्ट हैं बहुत दुने बर की गाड़े चलाई हैं लेकिन हमने कुई कच्छक आम तोड़ी खाए हैं हम जीतेंगे बाई हम जीतेंग जीत के रहेंगे ताकि फेर गेम हो मैंने ट्रिप बिल्कुल जीरो सेट कर दिया है और मुझे लगता है मानव ने भी वही किया है और ज्यादा भरोसा नहीं है बंदे पर मुझे लग रहा है कि वो कहीं ना कहीं तो चीटिंग करेगा क्योंकि उसको जीतने की सवार कड़ी ह हुई है और मैं उसको रॉंग करना चाहता हूं जीतूंगा तो महीं मैन्यूल मेरे पास है यह ज़्यादा एफिशेंट है और इस पर में रिलाई करने वाला हूँ तो चलो शूरू करते हैं रेस माइलिज का तो देखो यार अब यह चालेज तो चल रहा है विक्रमपाजी के साथ अपाजी सीनियर तो है मानना तो पड़ेगा देखो कई सालों से और अटो जूर्लिस्ट है रहे हैं गाडियों उन्हें अलग अलग तरह के चलाई और उनकी ड्राइविंग स्कल्स नो ड़ाउड चल शबैद करें क्योंता बिए याद बिताइवाज धान तो हुअ कि चैर पर कंप्यूट उन्सान उन ले सकता थे अच्छा कामट इस सजिजन लेता है तो यह मुझाожно कि वहाँ पर मेरे दिफिकल्ट हो सकता है तो अच्छिल मेरी कॉन्फिडेंट की मैलेस तो निकाल ही दूँगा अभी हाइवे पर होटेल पहुंचेंगे और वाँ जा कि अपन लोग ये डेटा जो है चेक करेंगे एक उसरे का तो काफी देर से हम चला रहे हैंप तकरीबर बीस क्लाउटर कवर हो चुके हैं और अधरिज तो निकलरी काफी जबस दस्арищ निकल रही है गाडी की और मुझे लग रहा है कि यह जीतुंगा मानव आज़ लग रहा है वह कहीं नहीं चीटिटिंग तो करेगा ही करेगा बट अगर वह फैर गेम खेल रहा है तो मुझे लग रहा है कि AMT का माइलेज MT से थोड़ा सा तो कम आए गाई गाई और मेरा जो स्ट्राड़िजी यह है कि एक्सेलेटर जाद जाद जोर से मत दबाओ सदन ब्रेकिंग मत करो, सदन पिक अप मत करो क्योंकि काफी ट्राफिक है काफी चोटे चोटे गाउं से अम निकले हैं और उस चकर में ब्रेकिंग, स्लो मुविंग ट्राफिक भी सामने आता है जादा ब्रेकिंग भी हुआ है बट आप ट्राइटो कीप इट वरी स्मूध और इसी स्ट्राटेजी को अपनाते हुए मुझे लग रहा है कि यह चालेंज में ही जीतोगा ओ अगा विक्रम भाई तो ले रहे हैं गाडी के मज़े हैं उनकी निकलने वाली माईलेज भाई वो ओड़ेग ओड़ेग मार रहे हैं मतलब वो अलगी फन ले रहे हैं वो लगता है चालेंज भूल के होने लग रहा है सिब गाड़ी चलानी है एक्सपीरेंस करनी है पाजी विक्रम भाई कॉमपडिशन चल रहा है मैं जीच जाओंगा मैं बिल्कुल नहीं चाहता एक इतने सीनियर इंसान को मैं आ रहा हूं तो आप तोड़ा भ्यान अखो यार ठीक से आड़ी बड़ी चलो अच्छी मैलेज निकालनी है आपको अच्छा मानो को यह बात नहीं पता कि मैलेज जो चैलेंज है यह पले मैनुफेक्टर्स करते थे और उनमें हमने काफी भाग लिया है और एक बार हम फर्स भी आये हैं बट वो चैलेंज ऐसा था कि विंट जबर्दस निकल सकता है तब तो निकलता है करीब 26 ऐसे मालेज फिगर्स आते हैं यह थोड़ा रियरल वर्ड सिचुएशन है एस ही मैंने बिल्कुल बंद नी किया MTM आना है लेकिन क्या होतना आदमी ओवर कॉंविडेन्स में हार जाता है और कॉंविडेन्स आदमी को रा देता है उनको लग रहा है कि एम्टी 12 तेरा सूपर तब क्या ही देगी यह उनकी सोच में बता रहा हूं को लें मैं 17 निकाल के दिखाँगा यार लेकिन अब आपा ताकि एक optimum amount of fuel engine के अंदर जाया और ज्यादा efficiency मैं इस गारी से ले पाऊ। जो मेरी कम mileage वहाँ पर थी, गाहों के अंदर village area में थी, उसको मैंने highway पर आके cover कर लिया है। और मैं good 70 की speed में चल रहा हूँ है, और देखो यहां की speed limit 70 की, मैं 70 follow कर रहा हूँ, मैं तो मेरे तो चक्कर ही नहीं है कि मैं speed limit cross करनी रहा हूँ, और मैं cruise कर रहा हूँ, यह मेरी simple strategy है, बहुत ही simple है, मैं कोई time jam लगा ही नहीं रहा, अब विक्रम भाजी क्या strategy है, यह पता करते Hyundai Exeter AMT, मैंने कितना वादा किया था, आपने किया था कि आप 17, 17 MPL ना, आप यह देखो, यह रहा मेरा data, आपने कितना वादा किया था, मैंने किया था 15.2, in MT, in MT, manual transmission, आपका data, यह देख, तो यह 17.2 MPL, यह और अब कितना है, अभी 18, आपने कितना था 15, यह देखोगे, अगर आप डेटा बिलकुल गौर से देखोगे, फिर आप यह देखोगे, कि मेरी गाडी चलिये 30 से उपर, मेरी चलिए 25 km, पाँ किलो मेंटर का फरक है, मैं इसको margin of error मानता हूं, मतलब इतना तो चलता है, जादा चलने पर, तब भी मैं आपसे ज़्यादा माइलेज कीचा है, यह से एक्सपीरियेंस, अब यह देखो, सीनियर हैं तो सीनियर तो ही, लेकिन आपके देखें, यहाँ पर फाइदा आप ही का है, अगर आप AMT ले रहे हो, फिर भी आपको 17 से उपर की माइलेज मिल रही है, अगर आप MT ले रहे हो, तो 18 की माइलेज मिल रही है, इस सेग्मेंट में, फ्यूल एफिशेंसी बहुत मेजर रोल प्ले करती है, हनवा जी, on a serious note, और हाला की, ड्राइविंग जो है, हमने थोड़ा बट बचा बचा के चलाया है, बट वैसे चलाया है, कि आल्मोस्स नॉमल, करेक्ट, फॉलोइंग चुरुआत में बोलाता है, कि आप गुपता हो, और आपको बचाना आता है हर जगे, बचाया तो बहुत, बहुत सही, बट फेर भी हारे, लेकिन, अपना वादा पूरा किया, 17.2 के MPL, Hyundai XTRA की, रियल ड्राइविंग टेस्ट के दौरान, माइलेज निकल कर आई है, और 18 के MPL, MT, Manual Transmission में, यह रियल रेंज टेस्ट हुगा है, आपको क्या लग रहा है, आप अब इस डेटा के बात का आखरी दोगे, AMT या MT, यह आप कॉमेंट करके बताएगा, और आपके हिसाब से क्या आप इससे जादा माइलेज निकला सकते हो, अगर आप यह चालेंज हमें करन और मस्त एक गाड़ी के साथ इंजोए किया, तो I hope you enjoyed this video, और हमें बट मजा है यह वीडियो बनाने में, और आपको एक मालेज चैलेंज दिखाने में, ऐसे वाइव वीडियो के लिए आमारे चानल को लाइक करें, शेर करें, सब्स्ट्राइब करें, मेरा ना मानव है, जब